Hi everyone, my name is Smita Minz. Welcome back to My Channel. So आज की इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो है Women Empowerment. ये टॉपिक आप लोगों को पढ़ना होता है b.Ed में 4th Semester में, जहां आप लोगों का एक सब्जेक्ट होता है gender school and society. So topic है हमारा Women Empowerment, सब्जेक्ट है हमारा gender school and society and course है हमारा b.Ed 4th Semester. So start करेंगे और सबसे पहले देखेंगे introduction. In some societies, women are still discriminated on their gender. They are not given the same right as men. यानी कि समाज में अभी भी हमको कहीं ना कहीं भेदभाव जो है वो देखने को मिलता है। महिलाओं और पुरुषों को एक समान दृष्टि से नहीं देखा जाता। Women are still paid less. महिलाओं को अपने कार्य के लिए कम पैसे दिए जाते हैं। Expected to cook, clean etcetera, यानी कि घर पे रहिए, साफ सफाई कीजिए, खाना पकाइए, बच्चों को देखिए, यही सारी अपेक्षा जो है एक महिला से की जाती है। Women are still strict by their culture and family. As women can not go out at night और विद the guys, यानी कि महिलाओं को रात को बाहर जाने की इजाज़त नहीं होती है और पुरुषों के साथ तो बिल्कुल भी जाने को अलाउ कोई नहीं करता। They still not allow women to work और study far away from their home, यानी कि घर से दूर रह के, कहीं बाहर रह के आप काम नहीं कर सकते या पढ़ाई नहीं कर सकते अगर आप कोई लड़की हैं या महिला है। Because they believe that women are weaker than men and some husbands get jealousy, यानी कि ये समझा जाता है कि महिलाओं में उतनी क्षमता या ताकत नहीं है कि वो अकेले बाहर रह सके और सारी चीज़ों को मैनेज कर सके, हैंडल कर सके जिस तरीके से एक पुरुष करता है। और कुछ जो महिलाओं के पति हैं उनको इस बात की जेलसी होती है कि ये हमारी बराबरी कैसे कर रही हैं हमारी पत्नियां, ये हमारे लेवल पे कैसे आ गई, ये हमसे अधिक या हमारे बराबर जो है किस प्रकार से कमा रही हैं। तो ऐसी भी थिंकिंग जो है लोग अपनी रखते हैं। Women's empowerment is really needed in the society. So इसीलिए Women Empowerment की ज़रूरत समाज में है। It is so important for women self esteem and also for societies. Empowering women is to give women the right. Empower करना किसी महिला को या महिलाओं को, ये उसका ये अर्थ है कि हम उनको उनके अधिकार दे रहे हैं, जो उनके राइट्स हैं उसको हम उनको दे रहे हैं। Women can have equal right to participate in education. महिलाओं के पास भी ये पूरा हक है कि वो बराबरी के साथ शिक्षा के क्षेत्र में आ सकें, समाज में आ सकें, यानी कि सोसाइटी में, इकोनॉमी एंड पॉलिटिक्स में भी आ सकें। Women's empowerment is a part to encourage women to feel strong by telling them that they can do everything that they want to do. So ये होता है women's empowerment या महिला सशक्तिकरण।
नेक्स्ट हम जल्दी से देख लेंगे definition of women empowerment. So पहला डेफिनेशन है according to Kate Cronin, Empowerment should mean that women gain the ability to challenge and combat their oppression. In practice, it has come to mean marginally improving their material circumstances. So next definition जो हमको देखना है वो है according to World Vision Australia. Uh, इनके द्वारा कहा गया women's empowerment can be defined to promoting women's sense of self-worth, यानी कि महिलाओं को उनका अपना महत्व, उनका वजूद, उसका एहसास दिलाना, उसका महत्व उनको बताना। Their ability to determine their own choices, अपनी चॉइसेस uh, वो खुद बना सकें, डिटरमाइन कर सकें, and their right to influence social change for themselves and others, और अपने अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए समाज में बदलाव ला सकें, अपने लिए भी और दूसरों की बेहतरी के लिए भी। सो, यही होता है Women Empowerment, महिलाओं को इस बात का एहसास दिलाना कि आप पुरुषों से कम नहीं हो, आप वो सारे काम कर सकते हो जो एक पुरुष कर सकता है। आप किसी के दबाव में नहीं रह सकते, आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं हो, आप स्वतंत्रता से अपना जीवन जी सकते हो, अपने डिसीजंस खुद ले सकते हो और अपने आप को एजुकेट कर सकते हो, एम्पावर कर सकते हो। अपनी जो कम्युनिटी है, आपकी जो सोसाइटी है, उसमें आप अपनी भागीदारी दे सकते हो। सो यही सारी चीज़ें जो है ये Women Empowerment में शामिल होती हैं। नेक्स्ट हमको कुछ देखना है प्रिंसिपल्स women's empowerment के लिए। द women's empowerment principles, यानी कि क्या ऐसे सिद्धांतों को हम अपनाएँ जिनसे कि हम जो अंतर करते हैं महिला और पुरुष में उसको समाप्त कर सकें, यानी कि इनइक्वालिटीज़ को सोसाइटी से ख़त्म कर सकें और समानता जो है वो ला सकें, यानी कि इक्वालिटी जो है वो हम ला सकें। सो, पहला प्रिंसिपल है treat all people fairly at work, respecting and supporting non-discrimination and human rights. सभी को एक समान दृष्टि से देखें, ह्यूमन राइट को रिस्पेक्ट करें एंड नॉन डिस्क्रिमिनेटिव बिहेवियर को सपोर्ट करें। दूसरा सिद्धांत है ensure the health, well-being and safety of all workers whether male और फीमेल। सभी के स्वास्थ्य का, वेलबींग का एंड सेफ्टी का हमको ध्यान रखना है, चाहे वो कोई महिला हो या वो पुरुष हो। तीसरा सिद्धांत है promote education, training and professional development for women. चौथा सिद्धांत हमको देखना है, फोर्थ प्रिंसिपल जो है implement supply chain, market marketing practices and enterprise development that empower women.
Principle 5, campaign equality through community initiatives and advocacy. Principle 6 है measure and report publicly on progress to create gender equality. यानी कि यहाँ पे हमने क्या देखा, कुछ सिद्धांत या कुछ प्रिंसिपल्स देखे, इनका जो है इनको फॉलो करते हुए हम महिला सशक्तिकरण ला सकते हैं। इक्वालिटी जो है मेन जो है इक्वालिटी है, इक्वालिटी हम यानी कि समानता जो है हम समाज में ला सकते हैं। नेक्स्ट हमको देखना है एक ग्लोबल सिनेरियो देखना है Women Empowerment का कि क्या परिस्थिति है या क्या कुछ तस्वीर जो है हम Women Empowerment के बारे में अभी अपने दिमाग में बना सकते हैं। So gender equality is a basic human right, यानी कि महिला और पुरुष में अंतर नहीं करना, सबको इक्वल समझना, ये एक बेसिक ह्यूमन राइट है। And it is also fundamental to having a peaceful prosperous world. But girls and women continue to face significant challenges all around the world. फिर भी महिलाओं को कुछ चैलेंजेस, परेशानियां जो है उनका सामना करना ही पड़ता है। Women are typically under represented in power and decision making roles, यानी कि महिलाओं को कम ही आंका जाता है कि अपने डिसीजंस खुद नहीं ले सकती, इनके अंदर उतनी क्षमता नहीं है, उतनी ताकत नहीं है, उतनी पावर नहीं है, ये सारी चीज़ें जो है सोची जाती है। They receive unequal pay for equal work and they often face legal and other barriers that affect their opportunities at work. In the developing world, girls and women are often seen as less valuable than boys. महिलाओं को कम वैल्यूएबल माना जाता है और बॉयज़ को या पुरुषों को अधिक वैल्यूएबल जो है आज की डेट में भी माना जाता है। Instead of being sent to school, they are often made to do domestic work at home. यानी कि स्कूल भेजने के बजाय लड़कियों को घर पे रखा जाता है डोमेस्टिक वर्क के लिए और married off for a dowry before they are adults, और उनकी कम एज में ही शादी कर दी जाती है। As many as 12 million under age girls are married every year. While some progress is being made in various parts of the world, there is still a great deal left to be done to right the problems of gender inequality. हालांकि बहुत सारे स्टेप्स जो हैं ऐसे लिए गए हैं जिनकी वजह से जो इनइक्वालिटी है वो थोड़ा सा आ, कम हुआ है, कुछ जगहों पे महिलाओं की स्थिति अच्छी हुई भी है, पर अभी भी बहुत सारे जगह ऐसी है जहाँ पे महिलाओं को प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा है और उसको दूर करना बहुत ज़रूरी है। Gender इनइक्वालिटी हटाना बहुत ज़रूरी है और इक्वालिटी लाना, समानता लाना बहुत ही ज़रूरी है। और Women Empowerment यानी कि महिला सशक्तिकरण एक ऐसा माध्यम है जिसके हेल्प से हम इस काम को कर सकते हैं, यानी कि इनइक्वालिटी को हटा सकते हैं और इक्वालिटी को ला सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है वो है why empowering girls is so important. महिलाओं को, लड़कियों को एम्पावर करना इतना ज़रूरी क्यों है? सो, पहला पॉइंट है इट्स हर राइट, ये उनका अधिकार है, ये उनका हक है। Fundamentally this is a human rights issue. Discrimination has no place in the twenty first century. इक्कीसवीं सदी में डिस्क्रिमिनेशन के लिए कोई जगह नहीं है, भेदभाव के लिए कोई जगह नहीं है। And every girl has the right to go to school. सभी लड़कियों का ये हक है कि वो स्कूल जाएं, अपनी शिक्षा लें, stay safe from violence, access health services and fully participate in her community. तो ये सारी उनकी बेसिक ह्यूमन राइट है, इससे हम उनको वंचित नहीं रख सकते, यहाँ पे हम किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। सो, ये उनका राइट है, ये उनका हक है, इसलिए ये ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है empowered girls means healthier families, यानी कि गर्ल्स जब एजुकेटेड रहेंगी, खुद हेल्दी रहेंगी, एम्पावर्ड रहेंगी, तो अपनी फैमिलीज भी वो अच्छे से चला सकेंगी, उनको भी हैप्पी और हेल्दी वो रख सकेंगे। उन जब लड़कियां एजुकेट होंगी उनको पता होगा कि हमको कब अपनी शिक्षा पूरी करनी है, कैसे पूरी करनी है, हमको आ, किस तरीके से एजुकेटेड होना है, किस तरीके से एम्पावर्ड होना है, किस तरीके से हमको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, ये सारी चीज़ों का जो है वो ध्यान रख सकेंगी और अपनी फैमिली को बहुत अच्छी तरीके से आगे वो ले जा पाएंगे। उनको पता होगा कि हमको कम एज में शादी नहीं करनी है, किस एज में हमको शादी करनी है, किस एज में हमको फैमिली प्लानिंग करनी है और किस तरीके से करनी है, ये सारी चीज़ों की जानकारी उनको होगी। So empowered girls means healthier families. When girls are educated, healthy and empowered, families are healthier. According to UNESCO, 2.1 million children under age 5 were saved between 1990 and 2009 because of improvements in girls' education and closing the gap in the unmet need for family planning for the 225 million girls and women who want to delay or avoid pregnancy but are not using modern contraception would reduce maternal deaths by 67% and newborn deaths by 77%.
जब वो एजुकेटेड रहेंगी उनको पता होगा कि कब हमको शादी करनी है, कब हमको फैमिली प्लानिंग करनी है, किस तरीके से हमको क्या चीज़ें करनी है, सभी चीज़ों का उनको नॉलेज होगा। तो जो मैटरनल डेथ्स हैं या न्यूबॉर्न डेथ जो होता है वो सारी चीज़ों को हम रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। Empowered girls are key to breaking the cycle of poverty for families around the world. यानी कि महिला जितनी एजुकेटेड रहेगी, एम्पावर्ड रहेगी, तो वो जो गरीबी है उसको वो दूर कर पाएगी, अपना जीवन सुधार पाएगी, अपने परिवार का जीवन सुधार पाएगी, उनको सपोर्ट कर पाएगी। Research has found that every additional year of school increases a girl's eventual wages by an average of 12% earnings she invests back into her family. यानी कि जितना वो अपने पढ़ाई में लगाते हैं उतना ही वो वापस से अपनी फैमिली में जो है वो कंट्रीब्यूट कर पाते हैं। Empowered educated girls have healthier, better educated children and higher wages, helping to break the cycle of poverty. अगर वो एम्पावर्ड है, एजुकेटेड है, हेल्दी है, उनका परिवार भी एजुकेटेड होगा, हेल्दी होगा और बेहतर होगा। वो एक अच्छा अर्निंग जो है कर पाएंगे और जो अपनी गरीबी है उसको दूर कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है एम्पावर्ड गर्ल्स स्ट्रेंथन इकोनॉमीज। यानी कि खुद का तो वो जो है इम्प्रूवमेंट, ग्रोथ जो है वो करेंगी ही, अपने घर वालों का भी करेंगी, अपने समाज का, अपने कम्युनिटी का, अपने नेशन का भी वो जो ग्रोथ है वो करेंगी, उसको मजबूत करेंगी। सोसाइटी में, समाज में या अपने नेशन में पूरी पूरी अपनी भागीदारी जो है वो दे सकेंगे। According to a report, increasing the number of women completing secondary education by just 1% could increase a country's economic growth by 0.3%. अगर हम एक परसेंट भी इस चीज़ को बढ़ा दें कि जो महिलाएं हैं वो अपनी सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीट कर लेंगी, सो इससे ये होगा कि कंट्री की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी 0.3% से इंक्रीज होगी। सो, ये एक पॉइंट था। और लास्ट पॉइंट हमारा है it is the right thing to do. ये सही है, इस काम को होना ही चाहिए और इस चीज़ को करना ही चाहिए। यानी कि Women Empowerment की ज़रूरत है, महिला सशक्तिकरण की ज़रूरत है। Investing in girls is one of the smartest thing we can do to promote a healthier, more prosperous world. More importantly, it is the right thing to do. ये एक सही काम है। Every girl has the right to be in charge of her future and her fate. हर लड़की को ये अधिकार होना चाहिए कि वो अपने भविष्य के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में सोच सके, खुद से अपने डिसीजन ले सके, अपने कदम उठा सके।
इस चीज़ का हक जो है उनको है और उसको स्वतंत्रता से इस्तेमाल करने को उनको दिया जाना चाहिए। And we have the collective obligation to protect her rights and promote her wellbeing. So यहाँ पे हमारा आज का जो वीडियो है वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। सबसे पहले हमने introduction देखा, फिर हमने डेफिनेशन देखा, उसके बाद हमने कुछ सिद्धांत देखे कि किस प्रकार से हम इनइक्वालिटी को हटा के इक्वालिटी जो है वो समाज में ला सकते हैं। एक क्या वर्ल्ड वाइड सिनेरियो है Women Empowerment का, वो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। एंड लास्ट में हमने ये देखा कि लड़कियों को शिक्षित करना, उनको एम्पावर करना क्यों ज़रूरी है, उसके कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे डिस्कस किए। सो, इसी के साथ ये वीडियो जो है कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को आ, समझ आ गई होंगी, समझ सब कुछ आ गया होगा। तो लाइक ज़रूर से कर लीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड ज़रूर से शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके के वीडियोस और कंटेंट जो है वो सभी बच्चों तक पहुंच सके। सो, इस टॉपिक का कुछ कुछ चीज़ जो है अभी भी बचा हुआ है, जैसे एजुकेशन का क्या रोल है Women Empowerment में, आ, किन तरीक़ों से हम Women Empowerment को प्रमोट कर सकते हैं या उसमें अपनी भागीदारी दे सकते हैं, एंड क्या फैक्टर्स होते हैं जो इसको अफेक्ट करते हैं। आ, ये टॉपिक्स मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में जो है एक्सप्लेन करूंगी, आप लोगों को बताऊंगी। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। इसको अच्छे से देखिए, अच्छे से समझिए एंड अच्छे से अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कीजिए। सो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.